Hey guys, welcome to my channel be natural Khushi. आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ आप घर बैठे अपने बालों को कलर कैसे कर सकते हैं। साथ ही साथ आपके बालों में किसी तरह का कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, आप हेयर फॉल की समस्या से जूझ रहे हो, आपके बाल कंघी करने के वक्त केवल बाल ही दिखते हैं, बालों में आपके जो है वो डैंड्रफ ज़्यादा हैं, स्कैल्प में बहुत ज़्यादा खुजली होती है, तो इन सारी प्रॉब्लम से आप पा सकते हो छुटकारा और आपके बालों में काफ़ी अच्छा सा कलर भी आएगा अगर आप कलर करोगे तो। अगर आप चाहते हो कि आपके बालों का हेयर ग्रोथ भी हो तो आपके बालों का हेयर ग्रोथ भी होगा। जिनके बालों का हेयर ग्रोथ रुक गया है उनके बालों का हेयर ग्रोथ स्टार्ट भी हो जाएगा। साथ ही साथ आपके बाल जो हैं वो फ्रीजी भी नहीं होंगे, झड़ेंगे भी नहीं और आपके हेयर ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे से होने स्टार्ट हो जाएंगे। सो गाइस, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले आप देख सकते हो जो हमने लिया है यहाँ पे, ये है हमारा गुड़हल का पत्ता। गुड़हल का पत्ता जो होता है ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है आपके बालों में कलर करने के लिए और आपके बालों को मजबूती भी देने के लिए। तो यहाँ पे हमने लिया है जो नीम का पत्ता। नीम का पत्ता जो होता है ये आपके बालों की स्कैल्प में जो भी खुजली वगैरह होती है, डैंड्रफ वगैरह, ये उसको दूर करता है। सेकेंड थर्ड हमने लिया है यहाँ पे टी, ब्लैक टी जैसा कि बोलते हो ना, ये ग्रीन टी, तो आप ग्रीन टी भी ले सकते हो इसकी जगह पे। अगर आप चाहो तो चाय की पत्ती भी इसमें ले सकते हो, बट ग्रीन टी जो होता है वो चाय की पत्ती से ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है और आपके हेयर के लिए और भी ज़्यादा अच्छा होता है। तो इसके लिए अगर आपके पास हो तो आप ग्रीन टी भी इसका यूज़ कर सकते हो। फिर उसके बाद से हमने लिया है यहाँ पे एलोवेरा। एलोवेरा जो होता है ये आपके बालों को स्मूथनिंग करता है, आपके बालों को काला करता है, आपके बालों को घना भी करता है, आपके बालों को मजबूत भी करता है, आपके बालों में नए बाल भी उगाता है। काफ़ी हर तरीके की प्रॉब्लम का ये सलूशन है, ऐसा समझ के रखिए आप इसको। एलोवेरा जो होता है आपके फेस पे लाइटनिंग भी लाता है, ब्राइटनिंग भी लाता है और आपकी स्किन पे जितने भी दाग धब्बे होते हैं उनको भी दूर करता है। तो अगर आप रेगुलरली अपनी स्किन पे इसको लगाते हैं तो आपकी स्किन पे इतना अच्छा सा निखार आता है, आपकी स्किन जो है वो हाइड्रेट हो जाती है। तो सोच सकते हो कि आपके ये बालों पे कैसा वर्क करेगी। आपके बालों से डैंड्रफ को ये रिमूव करती है। जितने भी आपके बाल जो हैं वो पहले से झड़ रहे थे उन बालों का हेयर ग्रोथ जो है वो बढ़ना स्टार्ट होता है, बट आपके बालों जो होते हैं झड़ने बंद हो जाते हैं। फिर उसके बाद से आपको यहाँ पे करना क्या है, तो आप चाहो तो आयरन का बर्तन ले लो या फिर आप कोई भी बर्तन यहाँ पे ले सकते हो। तो हमने यहाँ पे लिया है आयरन का बर्तन। तो आयरन का बर्तन आपको ले लेना है या फिर सादा बर्तन भी आप ले लीजिए। उसमें आप पानी ऐड कर दीजिए, जितनी इंग्रेडिएंट आपने लिया था वो सारे इंग्रेडिएंट आप इसमें ऐड कर दीजिए।
रखने के बाद से इसको उबाल दीजिए। अगर आपने एक गिलास या डेढ़ गिलास पानी लिया है तो उसको जला के उसकी क्वांटिटी जो है वो आप आधा कर दीजिए। जब भी आप इसकी और इसको फ्लेम जो है इसका हाई नहीं होना चाहिए, स्लो फ्लेम पे इसको अच्छे से पकाइएगा, क्योंकि इसके विटामिन जो हैं वो जलने नहीं चाहिए, इसके हमें गुण चाहिए। तो इसके हमें इसके लिए हमें स्लो स्लो ही इसको पकाना है। पकाने के बाद से आपके पानी का कलर कुछ इस तरीके से हो जाएगा। फिर उसके बाद से आप इसको एक कटोरे में निकाल के इसको अच्छे से छान लीजिएगा, क्योंकि ऐसे डायरेक्टली छानना मुश्किल होता है। फिर ये आपके बालों में मजबूती देगा। अगर आप इसको ये पानी का यूज़ करते हो तो आपके बालों में अच्छे से ये मजबूती भी देगा, आपका हेयर ग्रोथ भी नए बालों का नए बालों को उगाता भी है। आप इसको पहले तो अपने बालों में जब कॉलेज गोइंग गर्ल हैं, इसको अपने बालों में केवल स्प्रे कर सकते हैं। नाइट में स्प्रे कीजिए, सुबह में आप अपने बालों को वॉश कर लीजिए। सेकेंड रेमेडी जो है वो है हमारा शैम्पू करना। शैम्पू करना सबसे ज़्यादा मुश्किल काम होता है, क्योंकि कौन सा शैम्पू लें, कौन सा शैम्पू ना लें, कौन सा केमिकल फ्री है, कौन सा केमिकल फ्री नहीं है। तो इन सबको अगर आप चाहते हो दूर करना तो आपने जो पानी प्रिपेयर किया है उस पानी में आपको एक शैम्पू को ऐड करना है। ऐड करने के बाद से आप इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। जब ये आपका अच्छे से मिक्स हो जाएगा फिर उसके बाद से एक खाली कंटेनर में भर के रख लीजिए, या फिर किसी भी स्प्रे वाले बॉटल में या फिर किसी भी बॉटल में आप इसको रख लीजिए। रखने के बाद से जब भी आप शैम्पू करते हो तो जैसा आप शैम्पू करते हो वैसे ही इसको आपको लगा लेना है। लगा के इसको पाँच पाँच मिनट, दो तीन मिनट जैसा आपके पास टाइम है वैसा आप अपने बालों में लगे रहने दीजिए, फिर नहाते रहिए। उसके बाद से आप अपने बालों को लास्ट में वॉश करके निकल जाइए। तब तक कि इसके जो गुडनेस है वो आपके बालों के जड़ों में अच्छे से चली जाएंगी और आपके बालों में जो वर्क देना रहता है इनका ये अपना वर्क दिखाना स्टार्ट कर देता है। तो इसके लिए आपको ऐसे ही इसको अप्लाई करना है। पानी का भी मैंने बता दिया यूज़ करने के लिए और इसका शैम्पू भी। तो दो तरीके से आप इसका यूज़ कर सकते हो, जो आपको बेटर लगे आप उसको यूज़ कीजिए। इसको आप एक से दो हफ्ते लगा कर देखिए कि आपके बालों में कितनी अच्छी सी शाइनिंग आएगी एंड स्मूथनिंग आएगी। आपके बालों का हेयर ग्रोथ जो रुक गया था वो आपको धीरे धीरे बढ़ने स्टार्ट हो जाएंगे, दिखने लगेंगे। आपको दो हफ्ते में ही इसका रिज़ल्ट पता चल जाएगा। सो अब हम बात कर लेते हैं कि हमें मेहंदी कैसे प्रिपेयर करना है। तो यहाँ पे कितने लोगों को तो यहाँ पे Burgundy colour चाहिए। यहाँ पे हमने लिया है ब्राउन। तो ब्राउन पहले हम बता देते हैं, फिर Burgundy के बारे में भी बता देंगे कि आपको Burgundy colour कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले हमने लिया यहाँ पे nisha mehandi। ये निशा ब्राउन है, ये यहाँ पे हर्बल चीज़ों से बनी हुई है। शाइनिंग एंड सिल्की, आपके बालों को सॉफ्ट भी रखता है। ये हीना बेसिड है तो ये आपके बालों को काफ़ी अच्छा सा गुडनेस भी देता है। इसमें सारी इंग्रेडिएंट अवेलेबल हैं जो कि नेचुरल इंग्रेडिएंट हैं।
इसको जो होता है वो कहीं भी आप इसको परचेज़ कर सकते हो, जैसा कि मार्केट में या फिर लोकल मार्केट में, मीशो पे ऑनलाइन भी है। तो आप जहाँ से भी चाहो इसको ऑनलाइन परचेज़ कर सकते हो या फिर लोकल मार्केट से भी ले सकते हो। इसके पीछे भी इसकी सारी चीज़ें मेंशन की गई हैं, आप इसके बारे में जान सकते हो। अब आपको लेना क्या है यहाँ पे हीना, क्योंकि हमें बहुत ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं चाहिए, तो उसके लिए हमने यहाँ पे लिया है हीना। हीना को आप अपने बालों के अकॉर्डिंग लीजिए। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा बड़े हैं या फिर घने हैं तो आप इसका क्वांटिटी आधा लीजिए, क्योंकि अभी हमें nisha mehandi का भी इसमें यूज़ करना है, तो इसके लिए हम यहाँ पे आधा ही लेंगे। उसके बाद से आपको यहाँ पे हमारा जो मेहंदी है वो थोड़ा थिक ही हो गया, क्योंकि पैकेट हमने काट के रखा था और बरसात का टाइम है तो थोड़ा जमने टाइप का जैसा हो गया था। तो आप उसको अच्छे से मेल्ट कर लीजिएगा, फिर उसके बाद निकालेगा। तो यहाँ पे हमने फिर मेहंदी को ले लिया है हीना को। अब हम लेंगे इसमें nisha mehandi. nisha mehandi जो होता है ये आपके बालों को ब्राउन करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लाइटनिंग एंड शाइनिंग भी देता है। तो आप अपने बालों के अकॉर्डिंग जितना आपको चाहिए आप उतना ले लीजिए। फिर उसके बाद से हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि जिनको भी Burgundy colour चाहिए वो यहाँ पे क्या चीज़ें यूज़ करेंगे। तो जिनको Burgundy colour चाहिए वो यहाँ पे चुकंदर का जूस ऑलरेडी निकाल के रख लें। चुकंदर का जूस जो होता है ये आपके बालों को काफ़ी अच्छा सा Burgundy colour भी देता है और आपने जो मेहंदी लिया है इसमें आपको एक से या दो कॉफ़ी पाउडर भी ऐड करना है, क्योंकि कॉफ़ी पाउडर जो होता है ये आपके बालों को डार्क कलर देने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। एंड जो हमने चुकंदर का जूस लिया है वो आपके बालों में भी Burgundy colour लाने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अब हम बात कर लेते हैं कि यहाँ पे ब्राउन कलर के बारे में। तो ब्राउन कलर हमें जो चाहिए, हम जैसा हम मेहंदी दिखा रहे हैं आपको बनाने के लिए, सेम ऐसे ही प्रोसेस आपको करते जाना है। आपका जो मेहंदी का कलर है वो ब्राउन कलर आएगा। जिनको डार्क कलर चाहिए वो केवल यहाँ पे nisha mehandi का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि nisha mehandi का हम यूज़ ना करें तो आप यहाँ पे हीना और नीपुर दोनों मेहंदी को ले सकते हो, इस पानी में ऐड कर सकते हो और अपने बालों में अच्छे से इसको अप्लाई कर सकते हो। ये तो जो मेहंदी होती है ना काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है और इसकी स्मेल भी बहुत ज़्यादा प्यारी होती है, कोई भी कोई भी हैवीनेस वगैरह नहीं होती है। तो अभी तो हमारी मेहंदी जो है वो मिक्स हो चुकी है। अब आपको इसको ढक के रख देना है आधे घंटे के लिए, या फिर टाइम नहीं है तो दस पंद्रह मिनट के लिए भी आप इसको रख सकते हो। फिर उसके बाद से इसको जब ये हमारा दस पंद्रह मिनट हो जाएगा, फिर आधा घंटा हो जाएगा, उसके बाद से आप निकाल के देखिएगा आपका मेहंदी जो है वो पहले से अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है।
अब हम आपको इसको अपने हाथों के फिंगर पे लगा के दिखाएंगे। मैं इसको तुरंत से टैप करूंगी और तुरंत ही अपने हाथों को निकाल लूँगी और आपको दिखाऊंगी कि कलर कितना ज़्यादा प्यारा आ रहा है, कितना ज़्यादा अच्छा आ रहा है। सो यहाँ पे देख सकते हो तुरंत मैंने इसमें टैप किया और तुरंत से अपने हाथों को निकाल लिया, तो इतना प्यारा कलर आ रहा है। और जब भी आप अपने बालों में इसको लगा के रखोगे दो से तीन घंटे तक तो आपके बालों में कितना प्यारा कलर आएगा। सो सोच सकते हो कि आपके बालों में इतना अच्छा सा रिजल्ट मिलने वाला है। तो आपको मेहंदी अप्लाई कैसे करना है वो भी हम आपको बता देते हैं यहाँ पे। तो आपको मेहंदी अप्लाई करने से पहले आपके बालों में किसी तरह का ऑयलिंग नहीं होना चाहिए। अगर आपके बालों में ऑयलिंग है तो आप अपने बालों को शैम्पू से वॉश कर लीजिए। उसके बाद से आपके बाल जब भी सूख जाएं तो मेहंदी बालों में अप्लाई कर लीजिए। बालों को पार्ट बाय पार्ट डिवाइस करके अपने बालों में अच्छे से मेहंदी को अप्लाई कीजिएगा। अप्लाई करने के बाद से इसको दो से तीन घंटे तक रख दीजिए। उसके बाद से आप इसको सादे पानी से धो लीजिएगा। सादे पानी से धोने के बाद आप देखिएगा कि आपके बालों में कलर कुछ इस तरीके से आएगा, काफ़ी ज़्यादा प्यारा आएगा और ऐसा ही आपके बालों में आएगा। क्योंकि मैं घर के अंदर दिखा रही हूँ तो अच्छे से साइन में नहीं दिख रहा होगा, अगर धूप में आप जाओगे तो और भी प्यारा साइन दिखेगा। इसका जो कलर होता है वो बार बार निकलता है शैम्पू करने के बाद में। तो आपको नाइट में क्या करना है, शैम्पू करना है, हैवी ऑयलिंग करना है। हैवी ऑयलिंग करने से आपके बालों का जो कलर है वो अच्छे से लॉक हो जाएगा और जब भी नेक्स्ट डे आप शैम्पू करोगे तो आपके बालों से ऑयलिंग भी निकल जाएगी और आपके बाल जो हैं बहुत ज़्यादा शाइनिंग।